हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में कक्षा दसवीं के बच्चों के लिए business studies vyavshay adhyayan के सभी प्रश्नों के उत्तर मिलने वाले हैं। फुल सॉल्यूशन बच्चों आज इस वीडियो में प्रोवाइड कराया जाएगा और इसके साथ साथ बच्चों पीडीएफ भी आपको आज प्रोवाइड कराया जाएगा। तो चलिए फिर आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बच्चों बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिए ताकि जब भी हम नेक्स्ट पेपर का सॉल्यूशन अपलोड करें तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो बच्चों सबसे पहले देखिए यहाँ पे पहला प्रश्न दिया गया है। सबसे पहले देखिए पार्ट ए यहाँ से शुरू हो गया है। और बच्चों आप सभी को मैं सबसे पहले बता दूं कि हमारे इस चैनल पर सभी विषय के पेपर के सॉल्यूशन अपलोड हो चुके हैं, तो आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं, सभी सब्जेक्ट के सॉल्यूशन आपको मिल जाएंगे। सबसे पहला प्रश्न देखिए, सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो बच्चों सही विकल्प चुनकर आपको यहाँ पर लिखना है। और बच्चों सबसे पहले देखिए, सबसे पहला प्रश्न जो दिया गया है, भवन, सड़कें तथा सेतु आदि के निर्माण में संलग्न उद्योग कहलाता है। तो बच्चों इसका उत्तर हो जाएगा बी, निर्माण उद्योग। सबसे पहला जो ऑप्शन है ये आपका सही हो जाएगा, आ वाला बी, निर्माण उद्योग। इसके बाद बच्चों आगे बढ़ते हैं, सेकंड क्वेश्चन देखिए आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा और इंग्लिश मीडियम में भी आप यहाँ पर देख सकते हैं कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन देखिए बच्चों, निम्न में से देखिए, निम्न में से कौन प्रपत्र बैंक से धन निकालने के लिए मान्य नहीं है? तो बच्चों इसका उत्तर क्या हो जाएगा? इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, व्यक्तिगत पहचान पत्र। ऑप्शन थर्ड आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, पर्सनल आइडेंटिटी कार्ड। इसके बाद बच्चों आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन आ गया है। देखिए एक सहकारी, देखिए सहकारी समिति के सदस्यों का दायित्व होता है। तो एक सहकारी समिति के सदस्यों का दायित्व होता है। तो बच्चों क्या दायित्व होता है? सीमित दायित्व होता है। मींस ऑप्शन फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बच्चों यहाँ पे इंग्लिश में आप देख देख लीजिए, लिमिटेड इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन देखिए, उस व्यापार को क्या कहते हैं जिसमें व्यापारी को अधिक मात्रा में माल का विक्रय किया जाता है? तो बच्चों इसका उत्तर हो जाएगा चौथे प्रश्न का ऑप्शन बी, थोक व्यापार। इसे हम थोक व्यापार कहते हैं। इसके बाद बच्चों यहाँ पे आप इंग्लिश में देख सकते हैं होलसेल ट्रेड। इसके बाद बच्चों देखिए पांचवा प्रश्न आ गया है, विज्ञापन के इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों में सम्मिलित है। तो बच्चों इसका आंसर क्या हो जाएगा? इंटरनेट। विज्ञापन के इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों में सम्मिलित है इंटरनेट। यहाँ पे आप इंग्लिश में देख लीजिए बच्चों, इंटरनेट इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद बच्चों देखिए खंड बाय यहाँ से स्टार्ट हो गया है, सेक्शन बी यहाँ से बच्चों शुरू हो गया है। सेक्शन बी है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, मीन्स फिल इन दी ब्लैंक्स आ चुके हैं। तो बच्चों सबसे पहला प्रश्न देखिए, कर्मचारियों के लिए नियम तथा शर्तों का निर्धारण डैश करता है। तो बच्चों यहाँ पे क्या आ जाएगा? नियोक्ता करता है। कौन करता है बच्चों? नियोक्ता। यहाँ पे नियोक्ता आपको इस तरीके से लिख देना है बच्चों, मैं स्क्रीन पर लिख रहा हूँ नियोक्ता, इस तरीके से आपको लिख देना है। चलिए बच्चों सेकंड क्वेश्चन देखिए, संप्रेरण में देखिए निपुण होना आज की दुनिया में सभी पदों के लिए डैश है। तो बच्चों यहाँ पे क्या लिखेंगे आप? आवश्यक है, आवश्यक है सेकंड में आ जाएगा, आवश्यक लिखते आप सभी से बन जाएगा। थर्ड वाला देखिए बच्चों, महासागरीय परिवहन से डैश व्यापार को बढ़ावा मिलता है। तो बच्चों यहाँ पे क्या आ जाएगा? विदेश। थर्ड वाले में आपको विदेश लिख देना है बच्चों, विदेश आप यहाँ पे लिख देंगे। इसके बाद बच्चों चौथा प्रश्न देखिए, ऐसी वस्तुएँ जिन पर आयात कर नहीं चुकाया है उन्हें डैश भंडार गृहों में रखा जाता है। ऐसी वस्तुएँ जिन पर आयात, तो बच्चों यहाँ पे आप क्या लिख देंगे? बंधक, बंधक भंडार गृहों में रखा जाता है। इसके बाद बच्चों पांचवा प्रश्न देखिए, डैश वर्ष पूरे होने के बाद भविष्य निधि खातेदार को ऋण सुविधा उपलब्ध होती है। तो बच्चों यहाँ पे आ जाएगा तीन वर्ष पूरे होने के बाद भविष्य निधि खातेदार को ऋण सुविधा उपलब्ध होती है। तो बच्चों यहाँ पे इंग्लिश मीडियम में आप देख सकते हैं, इंग्लिश मीडियम के लिए नेक्स्ट वीडियो अपलोड किया जाएगा। अब यहाँ पे खंड सा मीन सेक्शन सी बच्चों यहाँ से स्टार्ट हो गया है। ट्रू फॉल्स आ चुके हैं, सत्य असत्य लिखिए। तो बच्चों सबसे पहला देखिए, संयुक्त पूंजी कंपनी के देखिए असाध अंशधारकों का दायित्व असीमित होता है। तो बच्चों पहला वाला आपका असत्य हो जाएगा, गलत हो जाएगा, असत्य लिख देना है। इसके बाद बच्चों दूसरा प्रश्न देखिए, परिवहन से स्थान बाधा दूर होती है। तो इसमें आप लिख देंगे बच्चों सत्य, ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद बच्चों आगे बढ़ते हैं, तीसरा देखिए, ट्रैफिक पुलिस द्वारा आम जनता को देखिए रुकने का संकेत देना संप्रेरण प्रक्रिया है। तो बच्चों ये आपका सत्य हो जाएगा, बिल्कुल सही है। चौथा देखिए, बैंकों द्वारा बिलों को मुफ्त भुनाया जाता है। तो ये आपका क्या हो जाएगा बच्चों, असत्य हो जाएगा, गलत हो जाएगा। इसके बाद बच्चों पांचवा देखिए, अनिश्चित घटनाओं से होने वाला नुकसान व्यापारियों को स्वयं ही उठाना पड़ता है। तो बच्चों ये आपका सत्य हो जाएगा, बिल्कुल सही है। अब छठवां देखिए, किराया क्रय पद्धति में क्रेता, अब यहाँ पे देखिए क्रेता कभी भी माल को लौटा सकता है। तो बिल्कुल सही है बच्चों, ये आपका सही नहीं गलत है। ए, एक सेकंड ध्यान से पढ़िए, किराया क्रय पद्धति में क्रेता कभी भी माल को लौटा सकता है, असत्य है बच्चों, ये आपका गलत हो जाएगा, असत्य लिख देना। इसके बाद सातवां देखिए, थोक विक्रेताओं को अपने व्यवसाय के लिए छोटी पूंजी की आवश्यकता होती है। असत्य है बच्चों, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि बड़ी पूंजी की आवश्यकता होती है थोक विक्रेताओं के लिए।
इसके बाद बच्चों आठवां देखिए, टेली शॉपिंग में बेईमानी और धोखाधड़ी का खतरा बना रहता है क्योंकि खरीदने से पहले सामान को देखने का कोई अवसर नहीं मिलता। तो बच्चों यह आठवां आपका सही है, बिल्कुल सत्य हो जाएगा। आप सभी को पता है कि टेली शॉपिंग में बेईमानी और धोखाधड़ी का खतरा बना रहता है। इसके बाद बच्चों नौवा देखिए, विज्ञापन नए तथा पुराने दोनों प्रकार के उत्पादों की बिक्री बढ़ाने में मदद करता है, बिल्कुल सही है बच्चों। इसके बाद दसवां प्रश्न देखिए, यहाँ पे एक देखिए, उद्यमी में समय पर निर्णय लेने की योग्यता होनी चाहिए। तो बच्चों ये आपका बिल्कुल सही है, सत्य हो जाएगा। इसके बाद बच्चों दूसरा प्रश्न देखिए, दूसरा प्रश्न जो है इसका आंसर आपको नेक्स्ट पार्ट में प्रोवाइड कराया जाएगा। नेक्स्ट पार्ट बच्चों जल्द ही अपलोड किया जाएगा। नेक्स्ट पार्ट के अंदर 27 तक के जो प्रश्न आपके बचे हुए हैं, दो से लेकर 27 तक, ये आपको नेक्स्ट पार्ट में प्रोवाइड करा दिए जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर आपको ये बताए नहीं जा सकते हैं, वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाएगा, इसलिए डायरेक्ट पीडीएफ आपको नेक्स्ट पार्ट में प्रोवाइड कराया जाएगा। और बच्चों अगर आप पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो W W dot my study Jankari dot com इस वेबसाइट से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे। चलिए बच्चों आज का इस वीडियो को यहाँ पर समाप्त करते हैं।